और आज हम आपको बताने आएं दोस्तों कि खेल के नाम पर मोधी सरकार किस तरह का नाटक करती है, किस तरह का प्रपंच, किस तरह का ड्रामा करती है आप जानते हैं कि उलम्पिक खेल जो हैं कली खत्म हुए, रविवार को खत्म हुए मगर खेलों के नाम पर ये सरकार क्रेडिक तो लेती है, श्रे तो लेती है, मगर काम नहीं करना चाहती है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, मगर उससे पहले दो बड़ी खबरें आपके स्क्रीन्स पर एक एक करके आ रही हैं दोस्तों सबसे पहले दोस्तों मैं आपको भारत समाचार की खबर बताना चाहता हूँ, खबर पढ़ूँगा फिर मैं उसकी जर्चा करूँगा, खबर क्या कहती है आपके स्क्रीन्स पर शहीद की विरांगना को पुलीस ने पहुचाया थाने, पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए थे कौशल, शहीद की पतनी बेटे को पुलीस ने पहुचाया थाने, शहीद की पतनी मुख्यमंत्री से मिलना चाहती थी, घोशनाओ को पूरा न करने को लेकर पहुची थी प भाजपा कारकरम स्थल के पास से पुलीस ने रोका मुख्य मंत्री से मिलने का वक्त मांग रहा था परिवार. तो खबर देखिए आपने दोस्तों, शहीद का परिवार, वो पुल्वामा जिसके नाम पर भारतिय जनाता पार्टी ने बेशर्मी से जनता के सामने वोट मांगे थे, अगर आप भूल गए हों तो आपको फिर से यार दिलाना चाहता हूँ कि प्रधान नंत्री नरेंद्र मो वो भी चुनावों में, सुदिए, पुलीस ठाने ले जाती है, इस तरह से ये लोग सम्मानित करते हैं हमारे शहीदों का, ये मेरे शब्द नहीं है, भारत समाचार, वहां का जाना माना जो न्यूस चानल है, जिस पर आपने हाल ही के दिनों में इंकम टाक्स की रेड मारी थी, ये उनकी खबर है, तो मेरे सव प्रदिश के अंदर हो रहा है, जहां पर आज से साथ महीने बाद चुनावें, जवाब दीजे, इस बात का क्या जवाब है आपके पास, भारत समाचार की इस खबर का क्या जवाब है आपके पास, दोस्तों इससे पहले की आगे मैं आपको बताऊं कि खेल के नाम पर भारत जनता पार्टी से जुड़ा एक कारकरता रहा है, उसने एक आयोजन किया, इस आयोजन में जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, बहुती जहरीले नारे लगाए गए, समाज के अंदर शांती को भंग करने की चुनोती दी गई, मानो दिल्ली के दंगों से पहले जिस FIR registered against unknown persons after a video emerged showing inflammatory slogans been raised at Jantar Mantar during a march for colonial laws and make uniform laws yesterday, Delhi police sources. अग्यात लोग के खिलाख FIR, मानिवर, अश्विनी उपाध्याय नाम के भारती जनता पार्टी के चाटुकार ने खुली चुनोती दी थी, कि मैं ये आयोजन कर रहा हूँ, और उसी आयोजन के अंदर इस तरह के भड़काओ बयान दिये गए, जिसमें समाज के अंदर जहर पैदा करने की चुनोती दी गए, और आप एफायार दर्श कर रहे हैं अग्यातलों के खिलाफ, आपने देश की जनता को क्या समझ रखा है भाई, क्या समझ रखा है आपने, इसलिए दोस्तों, मैं आज एक बड़ा दावा करना चाहता हूँ, मुझे लगता है ये जो आयोजन हुआ, जिसमें जहर एक तरह से मानो बोया गया समाज के अंदर, इसके पीछे भारती जाता पार्टी का पूरा समर्थन है, दिल्ली पुलीस का पूरा समर्थन है, बीजेपी सरकार का पूरा समर्थन है, वरना आपने पहली बात तो जब ये लोग ये नारे लगा रहे थे, आपने उसी वक्त उन पूर लगाम लगाना चीए था और यह अज्यात लोग क्या होता है दोस्तों आज तक जेन्यू के अंदर जिन लोगों ने हमला किया था इन लोगों ने आज तक कोई कारवाई नहीं की आपको याद होगा हाली मैं संसद में ये बयान दिया था मोधी सरकार ने सेंटर ने पारलिमेंट को बताया कि अब तक हमने जेन्यू वाइलेंस में कोई गिरफतारियां नहीं की साफ तोर पर कई लोगों की पहचान जेन्यू में जो हिंसा होई थी उसमें हो चुकी थी कई लोग जेन्यू के बाहर खड़े होकर गंदी-गंदी गालियां दे रहे थे चुनौती दे रहे थे हिंसा करने की कुछ लोग अंदर भुस गय थे उनकी भी पहचान हो गए है, अगर आज तक कोई गिरफतारी नहीं हुई है उसी तरह से जंतर मंतर पर जो लोग हिंसा की चुनौती दे रहे थे जो लोग दिल्ली दंगे की नीव रख रहे थे, इस पर ये लोग कोई कारवाई नहीं करने वाले है कितने शर्म की बात है और अब दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि खेल के नाम पर मोधी सरकार क्या मजाग करती है सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा आपके स्क्रीन्स पर ये खबर देखिए पिछले आम बजट में इन्होंने खेल के बजट को 230 करोड रुपए कम कर दिया था और फिर हमारे जब खिलाडी जो हैं वो जबर्दस प्रदर्शन करते हैं तो इसका क्रेडिट लेने इसका शुरे लेने का ये लोग प्रयास करते हैं हौकी टीम ब्रॉन्स मिडल जीतती है उसका क्रेडिट लेने का प्रयास करते हैं जबकि आप जानते हैं कि ये शक्स नवीन पटनाय जो कि उडिशा के मुख्य मंत्री हैं उडिशा ने करीब 2024 तक ये लोग हमारी हौकी टीम को स्पॉंसर कर रहे हैं ये लोग हमारी हौकी टीम पर 150 करोड रुपे खर्श रहे हैं अगर किसी राजनेता को इसका क्रेडिट जाता है तो नवीन पटनायक को जाता है और इससा सरकार को जाता है और आप लोग क्रेडिट लेने का प्रयास करते हैं आप लोग हर जग अपनी शकल दिखाने का प्रयास करते हैं मैं आपको एक बात बताता हूँ दोस्तों आपको याद है सेमी फाइनल में भारत का मुकाबला हो रहा था और फिस सेमी फाइनल हार गया भारत वरना वो फाइनल्स पहुच जाता जब सेमी फाइनल चल रहा था तो उसके बीचों बीच प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बयान दिया कि मैं ये हौकी मैच देख रहा हूँ उसके बाद भारत हार गया फिर ट्विटर के अंदर एक बहुत ही वाहियात ट्रेंड चला था जिसमें प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को पनौती बताया गया था ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों वो देश के प्रधान मंत्री है इस तरह की शब्दावली का हमें इस्तमाल नहीं करना चाहिए फिर क्या हुआ दोस्तों कि हम सेमी फाइनल हार गए मगर फिर हम ब्रॉंज मिडल जीते और उसके तुरंथ बाद क्या होता है कि राजीव गांदी खेल रत्म पूरसकार का नाम बदल कर ध्यानचंद खेल रत्म पूरसकार कर दिया जाता है आपके स्क्रीन्स पर भारतिय जनता पार्टी के मुख्य विदूशक सॉरी मुख्य प्रवक्ता संबिक पात्रा का इट्वीड देखिए थांक्यू मोदी जी दे मेजर ध्यानचंद खेल रत्म पूरसकार मगर अगर आप उस मेडल को देखें दोस्तों यहाँ पर वो मेडल दरसल परमवीर चक्र है वो खेल रत्म मेडल नहीं है परमवीर चक्र है यानि कि यहाँ पर भी जूट का भ्रमित करने वाली तस्वीरों का इस्तमाल भारती जनता पार्टी के मुख्य कॉमेडियन इसे मुख्य प्रवक्ता इस्तमाल कर रहे है इस तरह से ये लोग चीजों में कूदने का प्रयास करते है और इसमें साथ कोई और नहीं इनका पालतू मीडिया भी देता है जी नियूस देखिए साब किस तरह का कारकरम चला रहा है नीरज की जीत पर ट्विटर गैंक खामोश क्यूं पॉलिटिक्स ऑन प्राइड यही नहीं इन्होंने कॉंग्रेस को भी टार्गेट किया था कि कॉंग्रेस जो है वो नीरज चोपड़ा की जीत पर नाखुश क्यूं है आप मुझे एक बयान बता दीजे दोस्तों कौन सा भारती है नीरज चोपड़ा की जीत पर नाखुश होगा इस तरह से घलत बयानी करता है इस तरह से जूट का प्रचार प्रसार करना कुछ नहीं क्या ये सवाल आप से पूछा जाना चाहिए या नहीं पूछा जाना चाहिए मैं आपको हकीकत बताता हूं दोस्तों एक-एक करके आपकी स्क्रीन्स पर आने वाली है हर्याना के ग्रह मंत्री अनिल विज आज से कुछ सालों की पहली बात है इन्होंने एक बहुत ही विवादासपत बयान दिया था हमारे खेल खिलाडियों को जीत के बाद जो इनाम मिलता है जो इनाम की राशी मिलती है उसमें इन्होंने खेल कर दिया था इस पर आज से कुछ दिनों पहले बजरंग पुनिया हमारे स्टार खिलाडी 25 जून 2019 का इनका बयान देखे देख खिलाडी जब देश के लिए मेडल लाता है वो देश की जीत होती है ये एक दिन की मेहनत से नहीं पूरे जीवन की तपस्या से प्राप्त होती है खिलाडियों को मिलने वाली राशी में कटौती करके उनकी मानसिक्ता और आत्म सम्मान पर ठेस ना पहुँशाएं मेरी सरकार से विंती है कि इस निर्णे पर फिर से विचार करें जैसा कि आप जानते हैं कि हर्याणा सरकार ने 2019 में हमारे खिलाडियों को जो राशी मिल रही थी उसमें कटौती कर ली और ये मुद्दा कोई और नहीं बजरंग पुनिया उठा रहे हैं और यहीं नहीं उनको साथ मिला किसी और का नहीं बलकि नीरच चोपडा का हमारे गोल्डन बॉय का नीरच चोपडा ने क्या कहा एक एक करके आपके स्क्रीन्स पर आ रहा है ये बयान उन्हों दिया है मनोहरलाल खटर को जो कि हर्याणा के वुख्यमंत्री है मनोहरलाल खटर जी, अनिलविज जी, सर जब हम मेडल जीत कर आते हैं तो पूरा देश खुश होता है और आप भी गर्व से कहते हैं कि हमारे हर्याणा के खिलाडी है हर्याणा के खिलाडियों ने खेल जगत में अपनी अलग से चाप छोड़ी है दूसरे राजबी हर्याणा की मिसाल देते हैं कृपया करके इस मिसाल को कायम रहने दीजिए आगे नीरज क्या कहते हैं आपके स्क्रीन्स पर और आपने जो खिलाडियों को इनाम राशी देने का वादा किया था कृपया उसे पूरा करें ताकि हम इन चीजों से ध्यान हटा कर अपना पूरा फोकस आने वाले उलम्पिक खिलों पर लगा सकें और अपने देश और राज़ी का नाम रोशन कर सकें ये बयान उन्होंने दिया था 26-26 बारती जानता पार्टी की एक सरकार जो है वो इनाम राशी को कम कर रही है 2019 का ये बयान है इतना शर्मना काम एक राज़ी कर रहा था और ये क्रेडिट लेना चाहते हैं हमारे खिलाडियों के पदकों के लिए हौकी में आपने कुछ नहीं किया काईदे से हौकी की टीम को क्याप्टेन अम्रिंदर सिंग को स्पॉंसर करना चाहिए था कॉंग्रेस के पंजाब को नहीं किया इनोंने 150 करोड उडिसा कोई बहुत धनी राज्य नहीं है 150 करोड लगा है इनोंने उत्तरपदेश की आदितनाथ सरकार जो की पालतू मीडिया को करोडो रुपएदान में देती है वो लोग स्पॉंसर कर सकते थे हमारी हौकी टीम को नहीं किया मगर आज आपको ड्रामा करना है आपको क्रेडिट लेना है और यहीं नहीं दोस्तों ये लोग किस तरह का प्रचार करते हैं मैं आपको तीन वीडियोस की जलक दिखाता हूँ सबसे पहले ये जलक देखिए दोस्तों आप देखिए बाकाइदा किरन रिजीजू इस ट्वीट में देखिए इसका प्रचार प्रसार कर रहे है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हमारी हौकी टीम से बात कर रहे है इसका पूरा वीडियो बनाया है इनोंने देखिए इस वीडियो के एक छोटी सी चलक अब एक वीडियो देखिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी हमारी जो महिला ओकी टीम है जो हार गई ब्रॉंज मेडल नहीं जीत पाई उनसे बात कर रहे हैं कि आप रोईए मत यह वीडियो देखिए आप यहाँ पर भी इसका पूरा फिल्मांकन किया गया यह नहीं कि जो तुमने 230 करोड रुपे कम खर्श किये हैं उस पर कुछ पश्चाताप करते हैं मगर यहाँ पर भी ड्रामा चल रहा है देखिए अब देखिए प्रधान मंत्री साक्षात सामने उभर कर रहे हैं यहाँ पर वो नीरच चोपड़ा से बात कर रहे हैं जो गोल्ड मेट जीते थे इसकी भी 30 सेकंड की जहलक देखिए जरच जी नमस्ते नमस्ते सर्थ और बहुत बहुत बढ़ाई आपको आज अलम्पिक समापन की जिसा में जा रहा है और आपने देश को खुश कर दिया है मैं आज जलक आपको क्यों दिखला रहा हूँ क्यों बता रहा हूँ मैं आपको इसलिए बतला रहा हूँ कि देखिए ये जो सरकार है ये जो भाजपा हमारी सरकार है वो सिर्फ हमारे खिलाडियों के अच्छे प्रदर्शन का श्रे लेना जानते हैं ये लोग अपनी तरफ से कोई सकारात्मक पहल नहीं करना चाहते हैं, अब जब की जीत गए तो हम इसका क्रेडिट लेंगे, आज ये बता रहे हैं कि भारत साथ मेडल जीता है, अरे आपसे ठीक दस साल पहले हम लोग छे मेडल जीते थे, यानि कि दस साल जब कॉंग्रेस की स सरकार थी, उसमें सिर्फ हम एक मेडल का इजाफा हुआ है, बताइए, क्या किया है आपने, ऐसा क्या चमतकार किया है, क्या आपने उस तरह का इन्वेस्टमेंट किया, जैसा की मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किया था, चलिए, अब तक नहीं किया, मगर आने वाले द बताया, नीरत चोपडा जिन्नोंने बोल्ड मेडल जीता था, वो मुख्यमंत्री खटर का कह रहे हैं कि हमारे खिलाडियों का ऐसे अपमान मत कीजे, बजरंग पुनिया, वो बता रहे हैं कि हमारे खिलाडियों का ऐसे अपमान मत कीजे, मैं उम्मीद करता हूँ कि इतिहास से भाजपा सबक लेगी और इस तरह से इस तरह से जब हमारे खिलाडी जीतने हैं तो आप उसका क्रेडिट लेने की होड नहीं मचाएंगे बात सुनेंगे ना मेरी अभिसार शेर्मा को दीजे जाज़त नमस्कार